ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। आइए जान लेते हैं कि वट सावित्री व्रत जो है वो 19 मई को मनाया जाएगा। तो इसमें क्या-क्या चीज़ों का महत्व बहुत ज़रूरी है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है और पूजा सामग्री में क्या चीज़ें लगने वाली है, उसके बारे में भी हम आपको पूरी जानकारी देंगे। और अगर आप पहली बार व्रत रख रहे हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इस बारे में भी जानेंगे, क्योंकि ये वट सावित्री का जो व्रत है काफ़ी ज़्यादा महत्व रखता है। तो आइए जान लेते हैं इसकी पूरी जानकारी। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा बिना स्किप किए। दोस्तों 19 मई 2023 दिन शुक्रवार को वट सावित्री का व्रत रखा जाएगा। बहुत सारे लोग इस बात से कंफ्यूज हैं कि 18 को मनाया जाएगा या 19 को। तो 19 मई को शुक्रवार के दिन वट सावित्री का व्रत महिलाएं रखेगी। हर साल ये व्रत ज्येष्ठ मास की अमावस्या तिथि के दिन रखा जाता है। ऐसे में अमावस्या की जो तिथि है वो भी 19 मई को ही रहेगी। वट सावित्री व्रत के दिन सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार वट सावित्री व्रत का महत्व करवा चौथ के व्रत जितना ही होता है। ऐसे में इसका महत्व ज्यादा बढ़ जाता है और व्रत रखकर सुहागन महिलाएं बरगद के पेड़ की विधि विधान से पूजा करती है। वट वृक्ष की पूजा लंबी आयु, सुख समृद्धि, अखंड सौभाग्य देने के साथ ही कलह और संतापों का नाश भी करने वाली मानी जाती है। दोस्तों आपको बता दूं 19 मई को महिलाएं वट सावित्री का व्रत रखेगी। ऐसे में आज ही पूजा की पूरी लिस्ट तैयार कर ले। तो चलिए जानते हैं वट सावित्री के वृक्ष की पूजा में इस्तेमाल होने वाले चीज़ों के बारे में। अगर आप वट सावित्री का व्रत रख रहे हैं तो आपको इन चीज़ों की सामग्री ज़रूर रख लेनी है, यानी सावित्री और सत्यवान की मूर्ति तो रखनी ही होगी। बांस का पंखा रखना होगा, कच्चा सूत रखना होगा जो बाजार में आसानी से मिल जाएगा। लाल रंग का कलावा, बरगद का फल, मट्टी का दीपक, फल फूल, बतासा, रोली, सवा मीटर कपड़ा, इत्र, पान, सुपारी, नारियल, ये सभी चीज़ें आपको रखनी होगी। अगर आप पंडित जी से पूजा करवा रहे हैं तो आपको ऑलरेडी ये सारी सामग्री वो आपको बताएंगे। इसी वजह से आप पहले से ही सारी सामग्री तैयार रखें। और भीगा हुआ चना, मिठाई, घर में ही बना हुआ व्यंजन, ये सब चीज़ें बहुत महत्व रखते हैं। इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल आपको करना है। जौ से भरा हुआ कलश होना चाहिए, मूंगफली के दाने, मखाने होने चाहिए। ये वट सावित्री व्रत की पूजा की सामग्री है, जिसमें से हर एक सामग्री बहुत ही आवश्यक है। और आपको बता दें कि वट सावित्री व्रत पूजा विधि बहुत आसान है, आप इसको अपने आप से भी कर सकते हैं। तो आपको बता दें इस दिन महिलाएं प्रातः जल्दी उठकर स्नान आदि करके लाल या पीले रंग का वस्त्र धारण करती है, फिर श्रृंगार करके तैयार हो जाती है। साथ ही सभी पूजन सामग्री को एक स्थान पर एकत्रित करना है और थाली को सजा कर रखनी है। बार बार पूजन स्थान से उठकर नहीं जाना है। किसी वट वृक्ष के नीचे सावित्री सत्यवान की प्रतिमा स्थापित करनी होगी। फिर बरगद का जो वृक्ष है उसकी जड़ में जल अर्पित करना है। पुष्प, अक्षत, भीगा हुआ चना, गुड़ व मिठाई भी आपको चढ़ानी पड़ेगी। वट वृक्ष को सूत लपेटते हुए सात बार परिक्रमा होगी। अंत में प्रणाम करके परिक्रमा पूरी करनी होगी। तो ये तरीका है वट वृक्ष के पूजन विधि का। अब आपको चने वगैरह लेकर वट सावित्री की कथा सुननी होगी और इसके बाद पूजा संपन्न होने पर ब्राह्मणों को फल और वस्त्रों का दान कर देना। दोस्तों वट सावित्री का व्रत बहुत ही ज़्यादा महत्व रखता है, इसी वजह से आप इसको बहुत ही शुद्धता से करिएगा। इसमें महिलाएं सुबह उठकर सोलह श्रृंगार करती है, तो ऐसे में काफ़ी महत्वपूर्ण दिन माना जाता है।
वट सावित्री व्रत का अगर आप एक गर्भवती महिला हैं तो आप फिर भी व्रत रख सकते हैं, लेकिन कुछ सावधानियों के साथ। वट सावित्री का व्रत 19 मई को रहेगा। पूजन का शुभ मुहूर्त सुबह सात बजकर बयालीस मिनट से दस बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हर हर महादेव।